अगर दुख के विषय आपके सामने आ जाए, बहुत विषय होंगे, जीवन भरा पड़ा है, तो उसे अपने आप से मत जोड़ो, उसको अपने से अलग और भिन्न ही जानो, अपनी कहानी से अलग ही जानो। ये तो एक क्षण के लिए आया है, कुछ समय के लिए आया है, ये मेरा थोड़ी है, ये तो होकर बीत जाएगा। ये तो एक भिक्षु है जो मेरे द्वारे पर आया है, मुझसे समय, सहनशीलता और प्रयत्न मांगने आया है, मैं इसको खाली हाथ नहीं भेजूंगा। मजबूर है वो जो तुम्हारे द्वारे आया है, कर्मवश तुम्हारे द्वारे आया है, या तुम्हारी मजबूती वश यहां आया है, उसको उम्मीद है कि तुम उसे वो भिक्षा दे पाओगे। एक भिक्षु भी होता है, दस घरों में से एक घर को चुनता है जाने के लिए, तो वो क्यों चुनता है? सोच के देखना, सोच के घोड़े मत दौड़ाओ। मेरे ही जीवन में दुख लिखा है, मेरे ही जीवन में परेशानियां लिखी हैं, मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? ये है, ये होता है, बहुतों के साथ होता है, कुछ अनोखा नहीं है। इस दुनिया में कुछ भी अनोखा नहीं है जो तुम्हारे साथ आज हो रहा है, करोड़ों के साथ हो चुका है, करोड़ों के साथ होगा। कुछ झेल लेंगे, आगे बढ़ जाएंगे, सीख लेंगे, कुछ नहीं झेल पाएंगे। फर्क मनोस्थिति का है, आत्मविश्वास का है, नजरिए का है। आज इस दुख के विषय से मैं नफरत क्यों करूं? ये तो मेरी शरण में आया है, इस उम्मीद से आया है कि इसकी पीड़ा को कुछ देर के लिए अपने सर पर ले लूं, फिर अपनी पीड़ा वापस लेके कहीं और चले जाएगा, किसी और मजबूत इंसान के पास चले जाएगा। इसको मेरा द्वार इतने लोगों में समझ में आया तो कोई ना कोई कारण तो होगा ही ना, मैं उस कारण का सम्मान करता हूं। तुम्हारा ध्यान सदैव दुख के बीतने पर होना चाहिए। ये बीत रहा है, ये कर्मफल खत्म हो रहा है, ये प्रारब्ध खत्म हो रहे हैं। हर क्षण के दुख के साथ, परेशानी के साथ, झंझट के साथ इसका कार्य समय खत्म हो रहा है, जाने का समय नजदीक आ रहा है। तुम्हारा ध्यान अपनी काबिलियत पर होना चाहिए। मैं तो काबिल हूं, मजबूत हूं, झेलने के योग्य हूं, झेल के आगे बढ़ जाऊंगा। सुख से प्रेम है तो दुखों को भी दुत्कारो मत। एक मां के दो बच्चे होते हैं, एक बहुत सफल होता है, सफलता की ऊंचाइयां छूता है, पर एक गरीब रह जाता है, बीमार रह जाता है, तो मां अमीर के पीछे नहीं भागती। उसका आरक ध्यान, उसका सारा ध्यान अपने मजबूर बच्चे पर, परेशान बच्चे पर होता है कि उसके लिए कैसे अच्छा कर दूं। तो तुम भी एक मां हो और सुख और दुख तुम्हारे बच्चे हैं। सुखों से प्रेम कर रहे हो तो दुखों को भी अपनाओ, उनकी भी चिंता करो, उनके भी साथ खड़े रहो। ये मेरा है। और जीवन में जो दुख, परेशानियां, समस्याएं आती है ना, वो तुम्हें भावनाओं के सागर में गोते लगवाती है, जीवन के बड़े-बड़े अनुभव दे जाती है जो पूरे जीवन याद रहते हैं कि मैंने वो देखा, वो देखकर आगे बढ़ा। दुख इंसान को दुनिया के छलावे से, माया से दूर ले जाते हैं, एहसास दिलाते हैं कि यह सब नकली है, मुझे इस दुनिया में बंधना नहीं है, मुक्त रहना है, अंतर्मुखी होना है, आध्यात्मिक होना है। दुख तो आपकी आंखें खोलते हैं। गौतम बुद्ध भगवान को कितना ही उनके पिता ने दुखों से दूर रखने का प्रयास कर लिया, उनकी आंखें तभी खुली, वो मोह बंधन से तभी मुक्त हुए जब उन्होंने पहली बार एक इंसान की लाश को देखा, मृत्यु के भाव का एहसास किया और इस जग को जाना, तभी वो गौतम बुद्ध बने। तो ऐसा नहीं कि दुख सिर्फ दुखी कर रहा है, वो पीड़ा का अभाव आपकी आंखें भी खोल रहा है दोस्तों। वो सुगंधित नहीं है पर वो तुम्हारा ही है, तुम्हारी ही राह का हिस्सा है, अपनाना तो है ही। वो कड़वा जरूर है पर दवाई का काम भी कर रहा है, तुम्हें भिन्न भिन्न स्वादों का अनुभव दे रहा है, भावों का अनुभव दे रहा है। अच्छाई के भाव को तुम तब वैल्यू कर पाओगे, तब उसकी कीमत समझ पाओगे जब बुराई का भाव जीवन में होगा, वरना अच्छाई भी बुराई की तरह प्रतीत होने लगेगी दोस्तों, सहूलियतें भी बेकार लगने लगेंगी। दुख आते हैं तो सुख की कीमत बनती है। अगर मिर्च नहीं चखोगे तो मिठास की कीमत कभी पता नहीं चलेगी। और सबसे बड़ी बात वही है कि हर क्षण के धैर्य और सहनशीलता के साथ और कर्मों के साथ वो दुख बीत रहा है। अपनी दृष्टि को साधारण, सटीक, सीधी बना लो, जीवन सुख से भर जाएगा। Thank you and all the best.